नमो नमः। संस्कृत निधि चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम कक्षा छः, सात, आठ तथा नौ के लिए संस्कृत व्याकरण के कुछ आधारभूत विषयों का अध्ययन करेंगे, जिनका प्रयोग संस्कृत वाक्य निर्माण तथा जब संस्कृत से हम हिंदी वाक्य निर्माण करते हैं तो उसमें बहुत ज़रूरी होता है। इन तत्वों को जानना बहुत ज़रूरी है कि संस्कृत में पुरुष क्या होते हैं, लिंग क्या होता है और वचन क्या होता है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम देखेंगे पुरुष। पुरुष क्या होता है कि किसी कार्य को करने वाला व्यक्ति पुरुष कहलाता है, अर्थात ऐसा व्यक्ति जो किसी काम को कर रहा है उसको हम पुरुष कहते हैं। जिस प्रकार अंग्रेजी में जो सब्जेक्ट होता है वही संस्कृत में पुरुष कहलाता है। संस्कृत में पुरुष तीन होते हैं। कौन से कौन से? प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष तथा उत्तम पुरुष। प्रथम पुरुष क्या होता है? अंग्रेजी का जो थर्ड पर्सन है वो संस्कृत का प्रथम पुरुष होता है, अर्थात ऐसा व्यक्ति जिसके विषय में बात की जा रही है वह प्रथम पुरुष कहलाता है। अब इससे क्या अर्थ है कि ऐसा व्यक्ति जब हम उसके बारे में बात कर रहे हैं तो वो आपके सामने नहीं है, आपके सामने उपस्थित नहीं है, ना तो वो हमारी बात को सुन रहा है और ना ही वो वहां पर खड़ा है। तो ऐसा व्यक्ति जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो आपके समक्ष नहीं है, उसको हम प्रथम पुरुष का कर्ता कहेंगे। और इसे संस्कृत में अन्य पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। अब इसमें कौन से कौन से व्यक्ति, मतलब कौन से कौन से कर्ता आएंगे प्रथम पुरुष में? एक तो जो सर्वनाम शब्द हैं वे इसमें आएंगे, उसके अतिरिक्त जो संज्ञा शब्द हैं, अर्थात किसी भी व्यक्ति, वस्तु आदि का जो नाम है वो हमारे प्रथम पुरुष के कर्ता होंगे सभी। तो कौन कौन है देख लेते हैं। सह, सा, तत्, इन तीनों का अर्थ होता है वह। सह होता है पुल्लिंग में, सा होता है स्त्रीलिंग में, तत् होता है नपुंसकलिंग में। तो ये तीनों ही प्रथम पुरुष के कर्ता हैं। इसके पश्चात आता है तौ, ते, ते। तौ अर्थात वे दोनों, ते अर्थात वे दोनों स्त्रीलिंग, ते अर्थात नपुंसकलिंग वे दोनों। तो ये भी हमारे प्रथम पुरुष के द्विवचन के कर्ता हैं। उसके पश्चात आता है ते पुल्लिंग, ताह स्त्रीलिंग, तानी नपुंसकलिंग। इन तीनों का ही अर्थ होता है वे सब।
ये इस तरह से ये जो सर्वनाम शब्द है, क्योंकि इनका प्रयोग हम संज्ञा के स्थान पर करते हैं, इसलिए ये शब्द सर्वनाम कहे जाते हैं। तो ये सभी हमारे प्रथम पुरुष के कर्ता होंगे। इसी के अतिरिक्त अगर हम कहते हैं राम विद्यालय जाता है, तो जो राम है वो किसी का नाम है, तो वो हमारा प्रथम पुरुष का कर्ता होगा राम। तो यहाँ पर जो भी कोई नाम होंगे, जैसे रामः, सीता, बालकः, लता, रमा आदि जो कोई भी नाम होंगे, वे सभी प्रथम पुरुष के कर्ता होंगे। इसके पश्चात आता है मध्यम पुरुष, जिसे अंग्रेजी में सेकंड पर्सन कहा जाता है। तो ऐसा व्यक्ति जिसको बात कही जा रही है, अर्थात जिसको जो वहां पर प्रथम पुरुष में तो क्या था कि वो व्यक्ति आपके सामने नहीं है, ना तो वो आपकी बात को सुन रहा है और ना ही कह रहा है। मध्यम पुरुष का कर्ता आपके सामने खड़ा है और आपकी बात को सुन रहा है। तो ऐसा व्यक्ति जिसको हम बात कह रहे हैं और जो सुन रहा है उसको मध्यम पुरुष का कर्ता कहते हैं संस्कृत में। और ये कौन-कौन होते हैं, इसमें ये तीन ही कर्ता मध्यम पुरुष के कर्ता होंगे। और ये ही बात आपको याद कर लेनी है कि त्वम, युवाम और यूयम, ये जो तीन पद हैं, ये तीन जो कर्ता हैं वो मध्यम पुरुष के कर्ता होंगे। त्वम अर्थात तुम, युवाम अर्थात तुम दोनों, यूयम अर्थात तुम सब। जैसा कि हम बोलते हैं कि तुम खेलो, तो हम उसको लक्ष्य करके इस बात को बोल रहे हैं, वो हमारे सामने है, वो व्यक्ति जिसको भी हम बोल रहे हैं। फिर हम अगर कहते हैं तुम दोनों पढ़ो, तो हम बोल रहे हैं उनको और वो हमारे सामने हैं, तो वो मध्यम पुरुष के कर्ता होंगे। इसी प्रकार तुम सब गाना गाओ, तो ये भी हम उनको लक्ष्य करके उस बात को बोल रहे हैं, तो तुम सब भी मध्यम पुरुष का कर्ता हो गए। तो त्वम का अर्थ होता है तुम, युवाम का अर्थ होता है तुम दोनों और यूयम का अर्थ होता है तुम सब। तो ये तीन आपको याद कर लेने हैं कि मध्यम पुरुष के कर्ता ये तीन ही होते हैं। इसके पश्चात आता है उत्तम पुरुष। उत्तम पुरुष अर्थात अंग्रेजी का फर्स्ट पर्सन, जो अपने बारे में स्वयं बात कर रहा है, अपने विषय में बोल रहा है, जो कुछ भी कह रहा है कि मैं खेल रहा हूँ, तो मैं खेल रहा हूँ अर्थात वो स्वयं की बात कर रहा है। तो जो मैं है वो उत्तम पुरुष का कर्ता हो जाएगा संस्कृत में। तो इसकी परिभाषा देख लेते हैं एक बार कि ऐसा व्यक्ति जो स्वयं के बारे में बात कर रहा हो वह उत्तम पुरुष कहलाता है। ठीक है, तो इसके कर्ता, इसके भी तीन ही कर्ता होते हैं, अहम मैं, आवाम हम दोनों, वयम हम सब। तो जो भी ये तीनों कर्ता स्वयं के बारे में बोलेंगे कि मैं विद्यालय जा रहा हूँ, हम दोनों खेलने उद्यान में जा रहे हैं। वयम, हम सब पढ़ाई कर रहे हैं। तो ये सभी उत्तम पुरुष के कर्ता हैं। तो मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष के तीन तीन कर्ता हैं और यही रहते हैं, इनके अतिरिक्त इसमें और कोई कर्ता नहीं होता। प्रथम पुरुष में हमें सर्वनाम शब्द और संज्ञा शब्द, कोई भी नाम और सर्वनाम शब्द क्या होते हैं, हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं shabd vichar में कि संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्द सर्वनाम कहे जाते हैं। तो संज्ञा और सर्वनाम शब्दों के जो हैं वो प्रथम पुरुष के कर्ता होंगे। तो ये था हमारा पुरुष। अब हम पढ़ेंगे लिंग। लिंग क्या होता है? जिस चिन्ह से किसी संज्ञा या सर्वनाम शब्द के पुरुष, स्त्री या इन दोनों से भिन्न होने का ज्ञान होता है उसे लिंग कहते हैं। अर्थात ऐसा चिन्ह जिससे हमें ये ज्ञात हो कि यह शब्द पुरुष है, कि यह जिसके विषय में भी जो भी शब्द है कि जिसके विषय में भी बात हो रही है यह पुरुष है, स्त्री है या पुरुष और स्त्री जाति दोनों से भिन्न है, तो वह जो चिन्ह होता है उसे हम लिंग कहते हैं। यह लिंग की परिभाषा है। संस्कृत में लिंग तीन होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग तथा नपुंसकलिंग। अब पुल्लिंग क्या होता है? जिससे पुरुष जाति का बोध होता है उसे पुल्लिंग कहते हैं। ठीक है, जिससे हमें यह ज्ञात होता है कि यह शब्द पुरुष जाति का है, उस शब्द को हम पुल्लिंग कहेंगे। जैसे बालकः बालक, अध्यापकः अध्यापक, सः वह, कपोतः कबूतर, अश्वः घोड़ा आदि। इस प्रकार के अनेक शब्द। आगे है स्त्रीलिंग। जिन शब्दों से स्त्री जाति का बोध होता है उन्हें स्त्रीलिंग कहते हैं। अर्थात ऐसे शब्द जिनसे हमें यह ज्ञात होता है कि ये स्त्री जाति का बोध करा रहे हैं उन्हें हम स्त्रीलिंग कहते हैं। यथा बालिका, अध्यापिका, सा अर्थात वह, छात्रा, चटका कहते हैं चिड़िया को। तो ये सभी स्त्रीलिंग के शब्द हैं। इसके पश्चात आता है नपुंसकलिंग। ऐसे शब्द जो पुरुष या स्त्री जाति दोनों में से किसी का बोध नहीं कराते हों वे नपुंसकलिंग के अंतर्गत आते हैं। अर्थात ऐसे शब्द जिनसे हमें ना तो पुरुष जाति का बोध हो रहा है और ना ही स्त्रीलिंग का बोध हो रहा है, वे शब्द नपुंसकलिंग के अंतर्गत आते हैं। अब जैसा कि अन्य विषयों में होता है, जैसा अंग्रेजी में और हिंदी में, कि जो जितनी भी सजीव वस्तुएं हैं उन्हें हम पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में रख लेते हैं, और जो निर्जीव वस्तुएं हैं अर्थात नॉन लिविंग थिंग्स हैं, उनको हम नपुंसकलिंग में रख लेते हैं। किंतु संस्कृत में ऐसा नहीं होता है कि नॉन लिविंग थिंग है तो वो नपुंसकलिंग ही होगी, वो पुल्लिंग भी हो जाती है। और ये कार्य जो होता है कि कौन सा पुल्लिंग है, कौन सा नपुंसकलिंग है, कौन सा स्त्रीलिंग है, ये हम जितना संस्कृत का अभ्यास करेंगे उतना ही हमको ज्ञात होगा। इनका कोई स्पेसिफिक विशेष नियम नहीं है, ये हमें अभ्यास से ही आएगा। तो नपुंसकलिंग जैसे फलम फल, गृहम घर, उदरम पेट, उदरम पेट, तो ये सब नपुंसकलिंग के शब्द हैं। तो ये था हमारा लिंग जो कि तीन होते हैं। आगे है वचन। वचन अर्थात किसी व्यक्ति या वस्तु की संख्या वचन के भेद का आधार होती है कि कोई भी वस्तु कितनी है, वो हमें कितनी दिख रही है या हम कितनी वस्तु की संख्या कितनी है, ये जो भेद है इसको हम वचन कहते हैं। यही वचन के भेद का आधार है, इसी के आधार पर हम बोलते हैं कि कितने वचन हैं। तो संस्कृत में कितने वचन होते हैं? तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। एक वचन नाम से ही पता चल रहा है एक, तो जिन शब्दों से एक व्यक्ति या एक वस्तु का ज्ञान होता है वे एक वचन कहलाते हैं। जैसे बालकः, कपोतः, सूर्यः, चंद्रः, सः, बालिका, अध्यापिका आदि। ठीक है, तो ऐसे शब्द जिनसे हमें एक व्यक्ति या एक वस्तु का ज्ञान होता है वे एक वचन कहलाते हैं। द्विवचन, जिन शब्दों से दो व्यक्तियों या दो वस्तुओं का ज्ञान होता है उन्हें द्विवचन कहते हैं। जैसे द्वौ बालकौ, द्वे बालिके, द्वौ गजौ, द्वौ व्याघ्रौ। तो बालकौ बाल, बालक, दो बालक, द्वे बालिके अर्थात दो बालिकाएं, स्त्रीलिंग का रूप, द्वौ गजौ अर्थात दो हाथी, गज कहते हैं हाथी को, द्वौ व्याघ्रौ दो बाघ, बाघ अर्थात टाइगर। ये हो गया द्विवचन। आगे है बहुवचन। जिन शब्दों से तीन या तीन से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं का ज्ञान होता है उन्हें हम बहुवचन कहते हैं। जब भी किसी व्यक्ति या वस्तु की संख्या तीन होगी या उससे अधिक होगी तो वो बहुवचन में आ जाएंगे। जैसे बालकाः, जब तीन या तीन से अधिक बालक होंगे, गजाः हाथी, अश्वाः घोड़े, पुस्तकानि पुस्तकें, फलानि फल, ये सब बहुवचन में हो जाएंगे। तो ये था हमारा वचन जो संस्कृत में तीन होते हैं।
तो आज के पाठ के ध्यान योग्य बिंदु क्या क्या हैं कि पुरुष, वो हमने पहले पढ़ चुके हैं विस्तार से, तो यहाँ पर हम एक दृष्टि डालेंगे केवल कि पुरुष कितने होते हैं? तीन, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। उसके पश्चात वचन कितने हैं? तीन, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। उसके पश्चात लिंग कितने हैं? तीन, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग। तो इन तीनों विषयों के आधार पर ही संस्कृत को पढ़ने में आसानी होती है और संस्कृत वाक्य निर्माण में, जब हमें हिंदी से संस्कृत में और संस्कृत से हिंदी में जब वाक्य निर्माण करना होता है तो इन तीनों ही विषयों का ज्ञान होना हमें बहुत ही आवश्यक है। तो अगर विषय आपको अच्छे से समझ नहीं आया हो या आपका कोई प्रश्न हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा ये भी ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। जय तु संस्कृतम।